arrange north to south यहाँ पे various channels और sea दिया है आपको और यहाँ पे पूछा है कि आपको इनको कैसे लगाना है इनको आपको north से south direction में लगाना है पहले है Norwegian sea then है north sea then English channel then है आपका ionian sea सोची इसके बर में फिर करते हैं कि इसके उपर discussion की किस तरीके से इसे लगाया जा सकता है चलिए एक बर मैं आप पे देखी तो यहाँ पे मैंने इसे जो mark करके रखा हुआ है सबसे उपर देखेंगे तो आपको Norwegian sea दिखेगा और यह आपके Norway Sweden से भी उपर और western direction में है इसकी तोड़ा सा नीचे आएंगे जो आपकी nordic countries है और जो UK है उसके बीच में आपको north C भी दिखेगा आपको यह लगाने थे कहां से north से south direction के अंदर ही तो सबसे पहले Norwegian सी था बिल्कुल सही है उसके बाद north सी था फिर आपकी English Channel थी UK और France के बीच में और finally Greece के पास आपका ionian सी था तो अल्यड़ी यह sequence में दिए गए हैं तो answer क्या हो जाएगा a will be the correct answer